Hello friend, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपके लिए सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना के तहत punarbalan Kaushal की path yojna लेकर आया हूँ। इसमें जो होता है, हम बच्चों को फीडबैक देते हैं, सकारात्मक और नकारात्मक फीडबैक देते हैं। जैसे अगर वो कोई जवाब देते हैं तो अच्छा, बहुत अच्छा, शाबाश आदि शब्दों का प्रयोग करके हम पुनर्बलन उनको देते हैं। इस कौशल को punarbalan Kaushal या puraskar Kaushal भी कहते हैं। अगर आप फाइल बना रहे हैं तो सबसे पहले आप जिस जगह से b.ed करते हैं उस विद्यालय का नाम लिखते हैं। उसके बाद छात्र अध्यापक या छात्र अध्यापिका का नाम लिखते हैं। उसके बाद आपको दिनांक, कक्षा, वर्ग, विषय, उप विषय, कालांश और अवधि, ये सब कुछ अच्छे से आपको ब्लैक बोर्ड पर लिखना रहता है। जैसे मैं यहाँ पर लिखा हूँ उसी प्रकार से आपको भी लिखना रहेगा, या तो आपके यहाँ जिस प्रकार भी लिखा जाता हो उस प्रकार से आप उसको लिख सकते हैं। आप उसमें विषय, उप विषय, कालांश और किस अवधि को पढ़ा रहे हैं, कौन सा कक्षा है, सब कुछ अच्छे से फील करते हैं। आज मैं यहाँ पे आपको हिंदी विषय के लिए लेसन प्लान पुनर्बलन का लेकर आया हूँ। उप विषय है गद्यांश और जिसका प्रकरण है सत्साहस। यह निबंध है Ganesh sankar vidyarthi द्वारा लिखा गया है। उसके बाद हम कौशल के घटक लिखते हैं। punarbalan Kaushal के आठ घटक होते हैं। इन्हीं घटकों को ध्यान में रखते हुए ही हम लेसन प्लान तैयार करते हैं। इसमें हम बच्चों के क्वेश्चन का जवाब देने पर उनको फीडबैक प्रदान करते हैं, प्रशंसात्मक कथनों का प्रयोग करते हैं, जैसे शाबाश, अच्छा, बहुत अच्छा आदि शब्दों का प्रयोग करते हैं। हाव भाव तथा अन्य सकारात्मक अशाब्दिक कथनों का भी प्रयोग करते हैं, जिसमें हम मुख से कुछ नहीं बोलते हैं लेकिन अपने हाव भाव से उनको सकारात्मक अशाब्दिक पुनर्बलन देते हैं, जैसे मुस्कुराना, सिर हिलाना। छात्रों के विचारों या भावों से अपनी सहमति प्रकट करते हैं। नकारात्मक शाब्दिक कथनों का प्रयोग, इसमें अगर बच्चा कोई जवाब नहीं दे पाता है तो आप उसको डांट सकते हैं, नहीं ये उत्तर सही नहीं है, गलत आप बता रहे हैं। इस प्रकार के आप नकारात्मक कथनों का भी प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि ज़्यादा नकारात्मक कथनों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। आप घटक को पुश करके वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद हम आपको क्वेश्चन की तरफ ले चलते हैं। punarbalan Kaushal के प्रश्न, इसमें हम तीन कॉलम बनाते हैं, क्रम संख्या, छात्र अध्यापक के कथन और छात्र छात्रा के कथन। हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि संसार के बड़े या छोटे काम किसके बिना नहीं हो सकते हैं, तो बच्चे बताएंगे सर साहस के बिना कोई काम नहीं हो सकता है। जब बच्चे इसका जवाब देंगे तो हम कहेंगे बहुत अच्छा। मैं यहाँ पे जो बहुत अच्छा लिखा हूँ आपको केवल बताने के लिए लिखा हूँ, आप इसको फाइल बनाते समय आप नहीं लिखेंगे। उसके बाद हम पुनः दूसरा क्वेश्चन करेंगे कि संसार के सभी महापुरुष कैसे थे, तो बच्चे बताएंगे साहसी थे। हम कहेंगे अच्छा। यही सब जो होता है पुनर्बलन होता है बच्चों को जो हम प्रदान करते हैं उनके जवाब देने पर। उसके बाद हम तीसरा क्वेश्चन करेंगे कि लेखक ने प्रस्तुत पाठ में साहस की कितनी श्रेणी की बात कही है, तो बच्चे बताएंगे सर तीन श्रेणी की बात कही है, सर्वोच्च श्रेणी, मध्यम श्रेणी और निम्न श्रेणी।
तो हम कहेंगे शाबाश। उसके बाद हम चौथा क्वेश्चन बच्चों से करेंगे कि निम्न श्रेणी का साहस कौन करता है? तो बच्चे बताएंगे सर चारू, चोर और डाकू जो होते हैं वो निम्न श्रेणी का साहस करते हैं, क्योंकि चोर और डाकू भी मान लीजिए बिना साहस के कोई काम नहीं कर सकते हैं, लेकिन इनका जो साहस होता है ये निम्न स्तर का होता है। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि सर्वोच्च श्रेणी के साहस के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो बच्चे बताएंगे सर हाथ पैर की बलिष्ठता और धन मान की आवश्यकता नहीं होती है सर्वोच्च श्रेणी की साहस के लिए। उसके बाद हम बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि अकबर के पास कौन लोग आए थे नौकरी के लिए? तो बच्चे बताएंगे सर दो राजपूत आए थे नौकरी के लिए। उसके बाद हम पुनः बच्चों से क्वेश्चन करेंगे कि उन राजपूतों में साहस की कौन सी श्रेणी विद्यमान थी? तो बच्चे बताएंगे सर उन राजपूतों में साहस की मध्यम श्रेणी विद्यमान थी। इस श्रेणी में मनुष्य साहसी होता है परंतु उसमें ज्ञान की कमी होता है, क्योंकि जो दोनों राजपूत थे वे आपस में ही लड़ करके अपनी जान दे दिए थे नौकरी पाने के चक्कर में। उसके बाद हम निरीक्षण तालिका बनाते हैं। इसमें कौशल के घटक और टेली चिन्ह लिखते हैं। जो निरीक्षक रहता है आप जितने घटकों का प्रयोग किए रहते हैं उसके लिए सही या गलत का निशान लगाता है। उसके बाद सुझाव आलोचना, अगर निरीक्षक को आपके शिक्षण में कुछ कमियां रहती हैं तो यहाँ पे अपने विचारों को व्यक्त करता है। उसके बाद हस्ताक्षर निरीक्षक। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।